चोरी चोरा थाना कांड को लेकर के अंग्रेजों ने मुकदमा चलाया सत्याग्रहियों को बड़े पैमाने पर जेल हुई और 28 लोगों को मौत की सजा मिली 93 लोगों को जेल भेजा गया और काले पानी की सजा 16 लोगों को हुई यही नहीं अंग्रेज सिपाहियों ने इस छेतर में दासत का मौहाल तयार किया लोगों कोई घर में घुसकर उनके साथ लूट पाट की गई बन बेटियों की इज़त लूटी गई प्रताड़ना का एक ऐसा दोर चला जो बहुत कठिन था जो हिर्दे और रोंगटे खड़े कर देने वाला था लेकिन तरासदी इस बात की है कि 1922 के बाद आज भी ये परिवार गुमनामी के अंधेरे में है इनको कोई पूछने वाला नहीं है इनकी सुद्र लेने वाला नहीं है कोई यही नहीं एक सबसे बड़ी जो तरासदी है इस कांड की कि इनको गदार की पद्वी मिली हुई है और ये इस मारक बताता है कि जिन 93 लोगों को जेल हुई जिन 28 लोगों को फासी की सजा हुई जिन 16 लोगों को काले पानी की सजा हुई उनके आगे ये सहीद है और वो देश द्रोही है सवाल इस बात का है कि जिन्हों ने देश के लिए लाठिया खाई जिन्हों ने अपनी जान गमाई जो काले पानी की सजा जिन्हों ने भुगती क्या वे देश त्रोही हैं क्या इस देश का कानून इस देश का सम्मिधान इस देश की ब्यवस्था इसमें परिवर्तन नहीं चाहती क्या यहां के लोगों को मात्य पर गद्दारी का ऐसा धबा लगा रहेगा जो उन्हें चैन से नहीं रहने देता यह भी सवाल है कि आजादी के इतने साल बाद क्या किसी ने इस पर बदलने की कोशिश करी इस बेवस्था में सुधारो लाने की जरूत महसूस करी जिन्मोंने देश के लिए लाठिया खाई और गद्दारी के बोस्तले कब तक दबे रहेंगे जिन्होंने देश के लिए कुछ भी सबकुछ कुर्बान कर दिया वे गदारी का दाग लेकर कब तक जीते रहेंगे सवाल और भी हैं, सवाल बहुत महत्तोपूर है लेकिन इस ब्यवस्था को बदलेगा कौन? यहां के लोगों में आक्रोश है लेकिन इस ब्यवस्था में बदलाओ की जरूरत सरकार ने, प्रसासन ने, या थोड़ा जिम्मेदार लोगों ने क्यों नहीं ली?